नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं Harish Tiwari आप सबका स्वागत करता हूं आपके बहुत ही प्यारे चैनल यहाँ पे World Affairs के अंदर। साथियों आज यहाँ पे 16 मई और शुरू करते हैं 16 मई के बहुत ही शानदार Current Affairs को बहुत ही प्यारे क्वेश्चन के साथ में। चलिए पहला क्वेश्चन ये है कि आज यहाँ पे 16 मई को इनमें से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय दिवस है जो मनाया जा रहा है। देखिए आपको बता दूं कि days are very important, examination में बहुत फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन बनते हैं और यहाँ पे तो आपको मैं हर एक चीज यहाँ पे खोल खोल के बता रहा हूं, सारी की सारी बातों का एक्सप्लेनेशन देने वाला हूं बहुत ही बेहतरीन तरीके से। चलिए इसका सही आंसर है यहाँ पे क्या है, international day of light. Yes, अंतर्राष्ट्रीय प्रकाश दिवस है जो आज के दिन यहाँ पे मनाया जा रहा है। देखिए जैसे मैं अगर बात करूं यहाँ पे लाइट के बारे में तो लाइट के बहुत सारे फॉर्म हो सकते हैं, लेकिन आपको बता दूं कि light is a form of energy, ये एक ऊर्जा का देखिए यहाँ पे क्या है रूप है। लेकिन हम जो बात करते हैं सूर्य से आने वाले प्रकाश के बारे में, देखिए सूर्य के बाद हमने बहुत सारे प्रकाश है जिनका इन्वेंट किया है। जैसे फॉर एग्जांपल ये जो बल्ब है, जो रेज आ रही है, ये जो आप देख पा रहे हैं ट्यूबलाइट्स, इनका हमने इन्वेंशन किया है। लेकिन अब बात की जाएगी all these are form of energy, ये सबके सब यहाँ पे क्या है, एनर्जी के फॉर्म है। चलिए अगर बात की जाएगी तो आज क्या बच्चे यहाँ पे देखिए मनाते हैं इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट जो बनता है 16 मई को। देखिए यहाँ पे थियोडोर मेमेन यहाँ पे वैज्ञानिक थे जिन्होंने सबसे पहले यहाँ पे रूबी बेस्ड जो लेजर था वो बनाया था। बाद में बहुत सारे वैज्ञानिकों ने देखिए फर्दर यहाँ पे इन्वेंशन किए हैं लेजर लाइट को बनाने के लिए। तो अब कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं यहाँ पे लेजर का जो इन्वेंशन है वो भी यहाँ पे किया जा रहा है इस दिन के रूप में। हम जब बात करेंगे तो क्वेश्चन बनता है सर लेजर क्या है। अब देखिए लेजर मैं पढ़ाने बैठा तो आपको गारंटी से बहुत लंबा टाइम जाने वाला है, तो आप अभी लेजर मत पढ़िए, बस ये समझ लीजिए कि लेजर का फुल फॉर्म भी एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट बनता है। तो लेजर का जो फुल फॉर्म है बच्चे ये आपसे पूछेंगे, that is light amplification by stimulation emission of radiation, stimulated emission of radiation. ये देखिए लेजर का फुल फॉर्म है, आपसे माइट भी और क्या प्रोबेबली आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। देखिए जो वनडे एग्जामिनेशन बच्चे प्रिपेयर करेंगे उन्हें ये तो कई बार पूछा गया है कि लेजर का फुल फॉर्म क्या होता है। देखिए हम जब बात करेंगे देखिए बल्ब के बारे में, जो बल्ब यहाँ पे यूज किया जाता है, जो बल्ब यहाँ पे यूज किया जा रहा है बहुत ज्यादा, Thomas Alva Edison. Yes, I have not failed, I have just found 10,000 ways that won't work. आपको शायद पता होना चाहिए कि पहले बल्ब के आविष्कार के करने से पहले उन्होंने बहुत सारे बल्ब को खराब कर दिया था। बाद में पाया कि देखिए ऑक्सीजन गैस को हटाने के बाद ही यहाँ पे जो बल्ब होते हैं वो चल पाते हैं। फिर यहाँ पे और सारी जो गैसेस थी वो भरी गई थी, जैसे आर्गन जो इनर्ट गैस होती है वो इसमें यूज की गई थी। फिर बाद में टंगस्टन के जो बल्ब थे वो यहाँ पे आना शुरू हुए थे। तो ये वो व्यक्ति है जिनके जिनके द्वारा ही कहीं ना कहीं विश्व में जो प्रकाश है वो मिल पा रहा है, आर्टिफिशियल जो प्रकाश है वो मिल पा रहा है, आर्टिफिशियल लाइट वो मिल पा रही है। देखिए हम जब बात करते हैं थॉमस एडिसन के बारे में मेरे साथियों, तो देखिए इन्होंने फोनोग्राफ की भी है देखिए यहाँ पे डिस्कवरी की है। तो फोनोग्राफ देखिए यहाँ पे एक डिवाइस है बच्चे जो यहाँ पे यूज करते हैं यहाँ पे to record and played back sound को, और 1877 में इसकी डिस्कवरी की गई थी। वहीं पे देखिए हम जब बात करते हैं इन्होंने जो बल्ब की डिस्कवरी की है वो यहाँ पे 1879 के अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको मैंने बता दिया। अब इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से जो पॉइंट है वो जरा समझिएगा, एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जरा समझिए। देखिए हम जब बात करते हैं बच्चे सिक्किम राज्य के बारे में, तो यहां पर जो सिक्किम राज्य है ये भारत का अभिन्न हिस्सा बन गया था, अभिन्न अंग बन गया था। देखिए इससे पहले सिक्किम तो था, लेकिन यहाँ पे पूर्ण रूप से भारत के अधिग्रहण में शामिल नहीं था, भारत का पूरा राज्य नहीं था, यहाँ पे स्वतंत्र रूप से कार्य कर रहा था। लेकिन अब यहाँ पे 22वां राज्य बना था भारत का 16 मई 1975 को। तो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आपसे पूछेंगे बच्चे कि सिक्किम को यहाँ पे ऑफिशियली तौर पे भारत का राज्य कब घोषित किया गया था, तो आंसर है 16 मई 1975 को। और आपको बता दूं कि सिक्किम के लिए जब बात करते हैं तो छत्तीसवां थर्टी सिक्स यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है जो जारी किया गया था। आपको ये भी पता होना चाहिए मेरे साथियों कि भारत के अंदर यहाँ पे इस पे इसे स्पेशल राज्य का दर्जा दिया गया है, आर्टिकल 371 एफ याद कर लीजिएगा बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना। देखिए आर्टिकल 371 एफ यहाँ पे किससे संबंधित है, तो आपसे पूछेंगे यहाँ पे आंसर यहाँ पे क्या है मेरे साथी, सिक्किम से संबंधित है। ये बहुत प्यारा पॉइंट है। और यहाँ पे जब 16 मई 1975 की बात करते हैं तो के एल दोरजी को बनाया गया था पे INC, that is Indian National Congress का पहला चीफ मिनिस्टर सिक्किम राज्य के अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मैंने बता दिया है। आपको शायद ये भी पता होना चाहिए मेरे साथियों कि विश्व का पहला फुली ऑर्गेनिक जो स्टेट है, जो राज्य है, वो सिक्किम ही है। भारत का भी जो पहला पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक राज्य है वो कौन सा सिक्किम है, और विश्व का भी यहाँ पे कौन सा है, सिक्किम है। अगर मैं सिक्किम की बात करूं तो जैसा आप जानते हैं कि भारत का यह 22वां राज्य था, 1975 में बना था। सिक्किम के अंदर ही देखिए भारत की सबसे ऊंची जो हिमालय की चोटी है जिसका नाम है कंचनजंगा। बच्चे माउंट एवरेस्ट आंसर नहीं होने वाला, Kanchenjunga is the right answer. तो भारत की हिमालय में सबसे ऊंची जो चोटी है वो कौन सी है, कंचनजंगा है, जो कहां पर थी, in the portion of the Sikkim. Yes. और सिक्किम की जब मैं बात करता हूं आप देख पाएंगे कि भारत में सबसे ऊंची, सबसे हाईएस्ट यहाँ पे मीठे पानी की झील, मीठे पानी की जो लेक है, जो फ्रेश वाटर लेक है जिसका नाम है चोलामू लेक, वो भी कहां पे बच्चा, सिक्किम के राज्य के अंदर है। सिक्किम जैसा मैं बता चुका था कि पहला भारत का 100% यहाँ पे ऑर्गेनिक स्टेट है, ऑर्गेनिक राज्य है। ये बात आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछेंगे। चलिए अभी हाल ही में भारतीय आर्मी के द्वारा, भारतीय सेना के द्वारा 56 किलोवाट का यहाँ पे देखिए सोलर जो पैनल है, यहाँ पे हम जब बात करते हैं सोलर एनर्जी हार्नेसिंग प्लांट है वो स्टैब्लिश किया गया with the collaboration of IIT Bombay. ये सारे के सारे फैक्ट मैंने आपको यहाँ पर पिछली क्लासेस में डिटेल से बताए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिया गया है, बहुत ही अच्छा ये कि भारत पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के जो अध्यक्ष और प्रबंधन निदेशक हैं, जो यहाँ पर चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, वो किससे बनाया गया है। लेटेस्ट अपॉइंटमेंट है, याद कर लीजिएगा बच्चे। आंसर यहाँ पे क्या है, अरुण कुमार सिंह। सिंपल सा पॉइंट है, ज्यादा उसमें यहाँ पे जोर देने की बात नहीं करने वाला है, सिंपल सा अपॉइंटमेंट है। तो अरुण कुमार सिंह जी बनाए गए यहाँ पे देखिए सीएमडी ऑफ द बीपीसीएल।
देखिए बीपीसीएल की जो मैं बात करता हूं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ओनरशिप में शामिल है, मुंबई में हेडक्वार्टर है, उन्नीस सौ बावन में इसको स्थापित किया गया था, फाउंडेड किया गया था। आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। भारत में देखिए बहुत सारे पे oil and natural gas companies हैं, जिसमें देखिए एचपी है, यहाँ पे महानगर गैस है, ओएनजीसी है, यहाँ पे ऑयल है, रिलायंस है, भारत पेट्रोलियम है। अभी शायद आपको बताया था मैंने एक क्वेश्चन कि यहाँ पे पांच पीएसयू हैं, जो पांच ऑयल एंड गैस पीएसयू हैं, उन्होंने किस आ, एक रीजनल स्थान को यहाँ पे डेवलप करने की बात की है, तो याद कर लीजिए बच्चे कौन से पे, बद्रीनाथ है। किस राज्य में आता है यहाँ पे, उत्तराखंड में। ये भी आप इससे यहाँ पे कोरिलेट कर सकते हैं। चलिए देखिए अगर बात की जाए पे बाटा कंपनी के बारे में, तो बाटा कंपनी के यहाँ पे देखिए नए यहाँ पे सीईओ बने हैं जिनका नाम है गुंजन शाह। तो इसको मैंने अलग से क्वेश्चन नहीं लिया है, इसी में बता रहा हूं, बस नोट कर नोट कर लीजिएगा कि यहाँ पे बाटा की जो नए यहाँ पे सीईओ बनाए गए कौन है, गुंजन शाह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इसमें मैं बहुत सारी बातें आपको एक्स्ट्रा बताने वाला हूं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात इस सेशन की यही है कि आपको करंट के साथ साथ उससे बेस्ड जितना भी स्टैटिक जीके का पार्ट है वो आपको बहुत डिटेल से मिलेगा। और साथ ही यकीन मान के चलेगा कि अब मैं आपको देखिए एक्सप्लेनेशन के साथ साथ चीजें और ज्यादा डिटेल में देने वाला हूं, क्योंकि मैंने बेसिकली यहाँ पे देखा है, रिव्यू किया है कुछ पेपर्स का। आपके पास बहुत ज्यादा नॉलेज होनी चाहिए उस एक पर्टिकुलर फैक्ट को लेके, सिर्फ पढ़ने से काम चलने वाला नहीं है, पढ़ने के पीछे जो वजह है वो पता होनी चाहिए आप लोगों को। चलिए हम जब बात करते हैं मेरे साथियों पे जियोजित फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में, तो यहाँ पे उन्होंने किस बैंक के साथ अभी यहाँ पे देखिए समझौता किया है, उन्होंने टाई अप किया है। तो ये किया है पे किसके साथ बच्चे, यहाँ पे देखिए आंसर पे PNB, that is Punjab National Bank. देखिए जियोजित की जब बात करते हैं, ये एक ऐसी सर्विस है जो यहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट को यहाँ पे बढ़ावा देती है। तो भारत में ट्रेडिंग अकाउंट जिसे बोलते हैं डीमेट अकाउंट भी, उसे बढ़ावा देने का जो कार्य किया जा रहा है वो इस सर्विस के द्वारा किया जा रहा है। तो यहाँ पे इन्होंने अभी कोलैबोरेशन किया है किसके साथ, यहाँ पे पीएनबी के साथ में। यस मेरे साथियों, जियोजित ने यहाँ पे कोलैबोरेशन किया है किसके साथ में, देखिए पीएनबी के साथ में। और ये अब प्रोवाइड कराने वाली है थ्री इन वन अकाउंट, अपने कस्टमर्स को थ्री इन वन अकाउंट जो है वो प्रोवाइड कराने वाली है। फॉर एग्जाम्पल देखिए हम जब जाते हैं जनरली अकाउंट ओपन करने के लिए, यहाँ पे करंट अकाउंट होते हैं, सेविंग अकाउंट होते हैं, लेकिन यहाँ पे ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है, उसके लिए एक अलग से डीमेट अकाउंट बनाना पड़ता है हमें। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब ये देखिए कस्टमर्स को ये चीजें ऑलरेडी मिलने वाली है। तो आप देख पाएंगे मेरे साथियों यहाँ पे डीमेट अकाउंट है, सेविंग अकाउंट है और ट्रेडिंग अकाउंट है। ये तीनों के तीनों अकाउंट यहाँ पे मर्ज कर दिए जाएंगे यहाँ पे एक ही अकाउंट के अंदर, जो यहाँ पे इस सर्विस के साथ आपको मिलने वाला है। तो पीएनबी इनके साथ कोलैबोरेशन कर चुका है इसको लेके। पीएनबी की जब बात करते हैं मेरे साथियों, तो पीएनबी से पहले यहाँ पे हम जब बात करते हैं जियोजित इंडिया के बारे में, तो जियोजित इंडिया ने देखिए यहाँ पे U B I that is United Bank of India और OBC that is Oriental Bank of Commerce के साथ यहाँ पे समझौता किया था। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि भारत में बैंकों का मर्जिंग हुई थी, भारत में देखिए बैंकों का विलय किया गया था और बैंकों के विलय के बाद आपको शायद पता होना चाहिए कि यहाँ पे हम जब बात करते हैं यूबीआई और ओबीसी यहाँ पे किसमें मिला दी गई, पे पीएनबी में मिला दी गई थी। यस मेरे साथियों, भारत में देखिए बहुत सारे बैंकों का विलय किया गया। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिएगा, हम जब बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे UBI that is United Bank of India को और ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स को किसमें मिलाया गया, यहाँ पे पीएनबी में मिला दिया गया। इसी तरह से सिंडिकेट बैंक और केनरा बैंक को एक कर दिया गया। फिर यहाँ पे हम जब बात करते हैं कॉर्पोरेशन बैंक, आंध्रा बैंक और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को एक कर दिया गया था। और लास्ट में हम जब बात करते हैं तो इंडियन बैंक और इलाहाबाद बैंक को भी यहाँ पे एक कर दिया गया। ये बहुत सारे मर्जर्स थे जो यहाँ पे निर्मला सीतारमन जी के द्वारा किए गए थे। अब देखिए हम जब बात करते हैं बेटा पीएनबी के बारे में, तो पीएनबी बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत के पुराने बैंकों में से एक है कौन सा, देखिए हमारा पीएनबी बैंक। वैसे बता दूं कि भारत के अंदर सबसे पुराने बैंकों में की हम जब बात करते हैं तो बैंक ऑफ हिंदुस्तान था, लेकिन वो ज्यादा चल नहीं पाया। फिर यहाँ पे अवध कमर्शियल बैंक बने थे। ऐसे पूरी की पूरी हिस्ट्री है बैंकों की। एसबीआई की जब बात करते हैं तो एसबीआई यहाँ पे पहले प्रेसिडेंसी बैंक हुआ करता था, या फिर वो इंपीरियल बैंक बना, फिर इंपीरियल बैंक के मिलने से देखिए एसबीआई बना है, उसकी पूरी हिस्ट्री है। हम कभी देखिए इकोनॉमिक्स वाले सेक्शन में इसको कवर करेंगे आगे कभी फ्यूचर के अंदर। तो पहले पीएनबी को सुन लीजिए ध्यान से। तो पीएनबी की जब बात करते हैं तो एसएस मल्लिकर, मल्लिकार्जुन राव देखिए वर्तमान में इसके सीईओ हैं। 19 मई अठारह सौ चौरानवे को लाहौर पाकिस्तान में इसको फाउंडेड किया गया था पे लाला लाजपत राय और दयाल सिंह यहाँ पे मजीठिया के द्वारा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय देखिए, तो यहाँ पे अगर पूछा जाए आपसे कि पीएनबी के यहाँ पे संस्थापक की जब बात करेंगे, फाउंडर्स मेंबर्स की बात करते हैं, तो क्या लाला लाजपत राय इसमें आ रहे हैं? मेरे साथ यस, लाला लाजपत राय इसमें रहे हैं। आप मुझे यहाँ पे कमेंट सेक्शन में, आप इसका देखिए कमेंट सेक्शन में पीएनबी की जो टैगलाइन है ना वो मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। चलिए साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन आप हमारे स्क्रीन पर दिया गया है। अभी हाल ही में देखिए आरबीआई ने इनमें से किस बैंक का, किस सहकारी बैंक का जो लाइसेंस है वो रद्द कर दिया पश्चिम बंगाल के अंदर। तो इसका सही आंसर बच्चे यहाँ पे क्या है, देखिए यूनाइटेड कोऑपरेटिव बैंक। देखिए हुआ क्या, हम जब बात करते हैं तो आरबीआई देखिए बहुत सारी मॉनेटरी पॉलिसीज को लागू भी करता है। अब बैंकों का मेन काम होता है कि हमारी मॉनेटरी पॉलिसीज को लागू करने के साथ साथ, मतलब उन्हें यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन करने के साथ साथ यहाँ पे फायदा भी दें। अगर बहुत सारी बैंक यहाँ पे रेगुलेटरीज को फॉलो नहीं कर पाती हैं, प्रॉफिट नहीं दे पाती हैं और यहाँ पे लगातार घाटे में जा रही हैं, कर्जे में जा रही हैं, तो उनके वो लाइसेंस को रद्द भी कर सकता है। इसी तरह का सीन हुआ है यहाँ पे किसके साथ मेरे साथियों, आंसर यहाँ पे देखिए यूनाइटेड कोऑपरेटिव बैंक के साथ, जो यहाँ पे अपने फंड्स को एडिक्वेट नहीं कर पाया और साथ ही साथ में जो उसके अर्निंग प्रोस्पेक्ट थे ना वो यहाँ पे पूरे क्लियर नहीं हुए थे। तो बाद में ये फैसला लिया गया आरबीआई के द्वारा कि इसको यहाँ पे पूर्ण रूप से लाइसेंस का रद्द कर दिया जाएगा। और ये कहां पड़ता है बच्चे, ये पड़ता है पश्चिम बंगाल के यहाँ पे बंगनाम में। चलिए, अभी आरबीआई ने बहुत सारी मॉनेटरी पॉलिसीज में बदलाव किए थे और साथ ही साथ में भारत के अंदर देखिए बहुत सारे यहाँ पे एक्सचेंज होने वाले जो फंड्स है ना उस पर भी लगाम लगाई है। आपको बता दूं अभी चल रही है डिजिटल करेंसी जिसे बोलते हैं क्रिप्टो करेंसी। देखिए हम जो बात करते हैं क्रिप्टो करेंसी के बारे में तो ये एक ऐसी करेंसीज होती हैं जिन्हें आप छू नहीं सकते, सच बात है। अभी बहुत सारी करेंसीज देखिए आ रही है, यहाँ पे डॉग कॉइन आ चुका है, जैसे यहाँ पे बिटकॉइन चल रहा है।
देखिए इनका ट्रांजैक्शन होता है, जैसे फॉर एग्जांपल ब्रेटली की बात करेंगे तो ब्रेटली ने एक बिटकॉइन को दान किया था। अब यहाँ पे जब दान करेंगे तो कहीं ना कहीं वो बिटकॉइन को दान करने के बाद उसका एक्सचेंज यहाँ पे भारतीय रुपए में किया जाएगा। तो आरबीआई का ये साफ साफ कहना है कि हम यहाँ बिटकॉइन से किसी भी तरह की क्रिप्टो करेंसीज में होने वाले बदलाव और होने वाले एक्सचेंज पर लगाम लगाने वाले हैं, क्योंकि हो क्या रहा है यहाँ पे लगातार क्रिप्टो करेंसीज के जो यहाँ पे देखिए भाव है वो बदल रहे हैं, आज कुछ है कल कुछ और हो सकते हैं। तो हो सकता है कि इससे भारत की जो लिक्विडिटी है और यहाँ पे हो सकता है कि भारत के अंदर जो यहाँ पे देखिए मनी की जो वैल्यू है, जो फंड रेजिंग की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो सकती है। तो ये कह दिया कि अब यहाँ पे किसी भी तरह से जो बैंक है वो क्रिप्टो करेंसी के साथ यहाँ पे देखिए करार नहीं करने वाले, मतलब यहाँ पे बैंक सब क्रिप्टो करेंसी को नहीं लेंगे ताकि भारत में जो लिक्विडिटी का रेशियो है वो मेंटेन रहे। ये बहुत बड़ी बात कही गई यहाँ पे आरबीआई के द्वारा। साथ ही साथ में देखिए यहाँ पे बहुत सारे जो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं और साथ ही साथ में मेरे साथियों यहाँ पे देखिए बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म जिसमें ऑटो ऑटो जो देखिए डेबिट होता है उस पर भी देखिए लगाम करने की बात की है आरबीआई के द्वारा। आरबीआई का यह कहना है कि अब यहाँ पे ऑटो डेबिट के लिए आपको प्रायोरिटी पहले परमिशन लेनी पड़ेगी, मतलब हर बार परमिशन लेनी पड़ेगी। कई बार ऐसा होता है कि अमेजन प्राइम के यहाँ पे देखिए Subscription लेने पर आपके अकाउंट से ऑटो डेबिट होते रहते हैं, जिससे देखिए कई लोगों को नुकसान भी होता रहता है और कंपनी को फायदा भी मिलता रहता है। अब यहाँ पे आरबीआई की जो नई मॉनेटरी पॉलिसीज आई हैं उसमें यह बात भी कही गई है। इसी के कारण देखिए पंद्रह मई का न्यूज बता रहा हूं, मैं लेटेस्ट न्यूज बता रहा हूं, देखिए अभी अभी की बात चल रही है कि अमेजन ने कैंसिल कर दी है वन मंथ के प्राइम Subscription को in India due to the RBI mandate और डिसकंटिन्यू कर दिया है फ्री ट्रायल अपने प्लेटफॉर्म पर। यह बहुत बड़ा कदम है जो अमेजन के द्वारा उठाया गया है आरबीआई की इन्हीं पॉलिसीज को लेकर। चलिए हम जब बात करेंगे आरबीआई के बारे में, देखिए इसके बारे में आपको मैं बहुत बात बता चुका हूं, बहुत सारी बात बता चुका हूं, लेकिन एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से तीन से चार बातें पता होनी चाहिए। पहली बात यह है मेरे साथियों कि आरबीआई भारत में बैंकों का बैंक है, सेंट्रल बैंक है, ये एक ऐसा बैंक है जिसमें आप अपना अकाउंट नहीं खुलवा सकते। दूसरी बात यह है कि 1935 को देखिए एक अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना की गई थी। यहाँ पे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का विजन था। देखिए इनकी किताब थी मेरे साथियों the problem of the rupees its origin and its solution, उसके अंदर उन्होंने हिल्टन यंग कमीशन को सिफारिश दी थी और हिल्टन यंग कमीशन के आधार पर ही इस बैंक की स्थापना की गई थी। जो लेटेस्ट न्यूज आपको याद करनी है बच्चे, जिनसे क्वेश्चन पूछेंगे पूछेंगे वो ये है कि आरबीआई के अंदर यहाँ पे चौथे जो डेप्यूटी गवर्नर का जो पद है वो भर दिया गया है और यहाँ पे टी रविशंकर जी, यस मेरे साथियों टी रविशंकर जी बने हैं कौन यहाँ पे चौथे डेप्यूटी गवर्नर ऑफ आरबीआई। अगर आरबीआई के वर्तमान गवर्नर की बात करते हैं तो शक्तिकांत दास, आपको पता है मेरे साथियों। फिर महेश कुमार जैन, एमडी पात्रा, एम राजेश्वर राव यहाँ पे डेप्यूटी गवर्नर रहे हैं और टी रविशंकर जी यहाँ पे कौन बने, यहाँ पे चौथे डेप्यूटी गवर्नर बने हैं। चलो तो आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे बच्चे, तो आंसर यहाँ पे क्या है, sir Osborne A Smith. Osborne A Smith. भारतीय पहले आरबीआई के गवर्नर कौन थे पे सीडी देशमुख, चितरंजन दास देशमुख। हम जब बात करते हैं देखिए वाई वेणुगोपाल रेड्डी, डी सुब्बाराव, रघुराम राजन, उर्जित पटेल और शक्तिकांत दास अभी यहाँ पे लेटेस्ट ही बने यहाँ पे लास्ट के गवर्नर हैं।
Most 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 important question देखिए, मैं इस वाले क्वेश्चन को थोड़ा पहले लेने वाला था लेकिन थोड़े स्लाइड्स ऊपर नीचे हो गए थे, कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें हमको मैं बहुत सारी बातें डिटेल से बताने वाला भी हूं। बच्चे बच्चे एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा टेक्निकल इशू हो रहा है यहाँ पे। ओके देखिए क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे कि किस राज्य सरकार के द्वारा यहाँ पे मलेरकोटला, मलेरकोटला नाम याद कर लीजिएगा बच्चे, एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे आपसे कि मलेरकोटला को यहाँ पे जिला घोषित कर दिया गया है। तो ये घोषणा की गई यहाँ पे देखिए पंजाब राज्य सरकार के द्वारा। यस, तो पंजाब के जो मुख्यमंत्री है कैप्टन अमरिंदर सिंह जी, उन्होंने एक घोषणा कर दी है कि वो मलेरकोटला को बनाने वाले हैं पंजाब का नया जिला। और अब पंजाब के अंदर जिलों की जो संख्या है वो कितनी हो गई यहाँ पे, तेईसवीं हो गई है, तेईस हो गई है। तो तेईसवां जिला यहाँ पे कौन सा बना है बच्चे, यहाँ पे मलेरकोटला बना है। अब देखिए जब बात करते हैं मलेरकोटला के बारे में तो यहाँ पे देखिए ये बना है कौन सा मलेरकोटला, जो लगभग देखिए 131 किलोमीटर की दूरी पर है, 131 किलोमीटर की दूरी पर है चंडीगढ़ जो पड़ती है कैपिटल। अब जब बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे जिला पड़ता है संगरूर, तो संगरूर जिले के अंदर इसकी सीमा को बदला गया है और संगरूर जिले से अलग करके इसको बनाया गया है। साथ ही साथ में देखिए हम जब बात करते हैं अमरगढ़ और यहाँ पे अहमदगढ़, तो अमरगढ़ और अहमदगढ़ की जो सीमा है वो भी इस जिले में मिला दी गई है। अब एक क्वेश्चन बनता है सर ये क्यों बनाया गया, जरा समझिए देखिए ध्यान से। हम जब बात करते हैं मलेरकोटला के बारे में, इसका इतिहास बहुत पुराना है, जरा समझिएगा। पंजाब के अंदर ये एक ऐसा इलाका है जहां पे मुस्लिम कम्युनिटी की संख्या सबसे ज्यादा मिलती है। तो ये जो मलेरकोटला है मेरे साथियों, देखिए यहाँ पे बनाने के बाद यूपी के जो मुख्यमंत्री है उनका एक विवाह, एक यहाँ पे देखिए एक बयान भी सामने आया था, खैर मैं अभी ट्विटर पर आपको दिखा दूंगा थोड़ी देर बाद, कोई दिक्कत नहीं है। उनका ये कहना था कि ये सही नहीं है, आप ऐसी कम्युनिटीज के आधार पर जिला बनाने वाले हैं। लेकिन मैं बता दूं मेरे साथियों कि पंजाब के अंदर जो मुस्लिम कम्युनिटी एरिया है वो यहाँ पे बहुत ज्यादा मिलता है। 1947 में हर जगह दंगे हुए थे, लेकिन ये इलाका देखिए दंगों से मुक्त रहा था, क्योंकि ये जो इलाका है ना, ये मलेरकोटला का इलाका है, यहाँ के लोग यहाँ पे देखिए दसवें गुरु को बहुत मानते हैं और उनकी पूजा भी करते हैं। भले ही वो मुस्लिम कम्युनिटी का इलाका हो, लेकिन वहां के लोगों का देखिए कहीं ना कहीं आस्था है यहाँ पे सिख धर्म के प्रति, और ये एक कहीं ना कहीं भारत के अंदर जो बहुत बड़ी यहाँ पे भाईचारे को दर्शाता भी है। तो यहाँ पे मलेरकोटला को बनाया गया। देखिए अमरिंदर सिंह जी ने अपने मैनिफेस्टो में एक घोषणा की थी कि अगर वो ऐसे पावर में आते हैं तो दोबारा से अगर पावर में आते हैं मेरे साथियों तो मलेरकोटला को वो यहाँ पे निर्माण करेंगे, उनके मैनिफेस्टो में शामिल था ये। चलिए अगर हम बात करें तो शेर मोहम्मद खान, देखिए यहाँ पे शेर मोहम्मद खान की जब बात करता हूं ये जरा समझिएगा, इनका पहले समझ लीजिए ये शेर मोहम्मद खान है क्या। देखिए इतिहास की जब मैं बात करूं आपसे तो शेर मोहम्मद खान कुछ वो व्यक्तियों में से शामिल है इतिहास के अंदर जिन्होंने समर्थन किया है। आपको बता दूं कि हम जब बात करते हैं गुरु गोविंद सिंह जी के बारे में, देखिए गुरु गोविंद सिंह जी की कुर्बानी का यहाँ पे देखिए हम कभी मूल्य चुका ही नहीं पाएंगे।
मैं अक्सर कविता सुनता रहता हूं और मुझे हरिशंकर परसाई जी की कविता याद आ रही है, इस दो तीन लाइन याद आ रही है। मैं जरा बताना चाहूंगा आपको, जरा समझिएगा कि हम कर्जा खाए बैठे हैं, हम कर्जा खाए बैठे हैं गुरु गोविंद की कुर्बानी का, हम कर्जा खाए बैठे हैं गुरु गोविंद की कुर्बानी का, हम क्या एहसान चुकाएंगे उनके आंखों के पानी का। हम उनकी गणना करते हैं आजादी के आधारों में, हम उनकी गणना करते हैं आजादी के आधारों में, जिनके सामने जिनके दो दो बेटे चुन गए दीवारों में। ये सत्य बात है मेरे साथियों। जब चार साहिबजादों की बात करेंगे, गुरु गोविंद सिंह के चारों के चारों पुत्र यहाँ पे शहीद हुए। दो बेटों को तो यहाँ पे जिंदा दीवारों में चुनवा दिया गया था और यहाँ पे उनका विरोध करने वाले एकमात्र व्यक्ति थे यहाँ पे शेर मोहम्मद खान। तो जब मैं शेर मोहम्मद खान की बात करता हूं तो देखिए, जब यहाँ पे उनके दो बेटे को चुनवाया जा रहा था दीवार के अंदर, तो उन्होंने औरंगजेब को पत्र लिखा था कि यह घटना ना की जाए, लेकिन उससे पहले घटना घटित कर दी गई थी। तो एकमात्र व्यक्ति जिन्होंने विरोध किया था, जब ये पता चला गुरु गोविंद सिंह जी को कि इन्होंने इनका विरोध किया था कि उनके बच्चे को बचा लिया जाए, उनके बच्चे को ना चुनवाया जाए, तो उन्होंने इनका समर्थन किया। और कहीं ना कहीं बाद में मेरे साथियों ये एक भाईचारे का केंद्र बन गया मलेरकोटला, तो बहुत फेमस इलाका भी है। हम जब बात करते हैं देखिए, तो यहाँ पे ईद के दिन ये तोहफा दिया गया है मलेरकोटला का पंजाब के वासियों को, और यहाँ पे 500 करोड़ के जो यहाँ पे देखिए प्रोजेक्ट्स हैं वो शुरू कर दिए गए हैं। यहाँ पे एक वुमेन कॉलेज को बनाया जा रहा है, नया बस स्टैंड भी है, साथ साथ में देखिए महिला पुलिस थाना भी बनने वाला है, और यहाँ पे मेडिकल कॉलेज है। और मेडिकल कॉलेज का जो नाम दिया जाएगा मेरे साथी वो दिया जाएगा यहाँ पे शेर मोहम्मद खान के नाम पर, जिनके बारे में मैंने भी हमारी चर्चा की है। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पे रायकोट रोड के जो 25 जो एलोकेशन है वो भी कर दिए गए हैं। तो ये बेसिक बात आपको मैंने बता दी है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलो तो देखिए पंजाब की बात करते हैं तो चंडीगढ़ कैपिटल है, एक नवंबर को बना था, तेईस जिले हो चुके हैं। कैप्टन अमरिंदर सिंह देखिए कौन है मुख्यमंत्री, और वीपी सिंह यहाँ पे बदनौरे कौन है देखिए गवर्नर है। देखिए जो बात करते हैं एक नवंबर के बारे में, ये डेट थोड़ी सी इंपॉर्टेंट लगती है मुझे, क्यों लगती है बताता हूं, जरा सुनिए। देखिए एक नवंबर भारत में कई राज्यों की स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आंध्र प्रदेश है। देखिए आंध्र प्रदेश को एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को बनाया गया था, लेकिन जब राज्य पुनर्गठन आयोग बना, जिसे बोलते हैं स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन काउंसिल बनी, तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन कर दिया गया। फिर देखिए यहाँ पे छत्तीसगढ़ है एक नवंबर दो हज़ार को, हरियाणा बना है देखिए एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, पंजाब इसी दिन बना है, तमिलनाडु देखिए छप्पन में है, कर्नाटका छप्पन में है, मध्य प्रदेश और केरल यहाँ पे पचास छप्पन में है। तो ये भारत के वो राज्य हैं जिनको स्थापित किया गया पे एक नवंबर को। आंध्र प्रदेश को लेकर बच्चे थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं बच्चे। देखिए एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को भाषा के आधार पर पहला राज्य बना है, लेकिन जब यहाँ पे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन काउंसिल की जब बात करता हूं, जिसमें फजल अली अध्यक्ष हुआ करते थे मेरे साथियों, उनके द्वारा जब दोबारा से स्टेट का रीऑर्गेनाइजेशन किया गया ना, तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन हुआ है। फिर इसमें कंफ्यूज मत होएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि भारत में देखिए अभी हाल ही में जारी की गई एक सूची है जिसमें कहा गया है कि रियल टाइम पेमेंट लेन देन के मामले में भारत विश्व का कौन सा स्थान है। देखिए हम जब बात करते हैं डिजिटल ट्रांजेक्शन के बारे में, यूपीआई का यूज करते हैं, बहुत सारे पेमेंट जो मर्चेंट्स हैं उनका यूज करते हैं, तो उसमें हम बात करते हैं रियल टाइम पेमेंट की बात की जा रही है। उसमें देखिए भारत कौन से स्थान पर है, तो आंसर है पहले स्थान पर। यस मेरे साथियों, भारत है पहले स्थान पर। तो देखिए हम जब बात करते हैं तो रियल टाइम पेमेंट ट्रांजेक्शन के आधार पर भारत यहाँ पे पहले स्थान पर है, दूसरे पे चाइना है, तीसरे पे साउथ कोरिया है। मतलब लगातार यहाँ पे देखिए ट्रांजेक्शन्स बढ़ते जा रहे हैं। देखिए कहीं ना कहीं तो यहाँ पे फायदा मिला है, डिजिटल इंडिया का फायदा मिला है भारत को बहुत ज्यादा। हम जब बात करते हैं मेरे साथियों तो भारत में अनुमान लगाया जा रहा है कि 71.7% यहाँ पे और ट्रांजेक्शन होने वाले हैं डिजिटली बाय 2025। मतलब 2025 तक आते आते यहाँ पे भारत में मैक्सिमम जो ट्रांजेक्शन किए जाएंगे वो यहाँ पे रियल टाइम पेमेंट होने वाले हैं। अगर बात की जाए देखिए यहाँ पे यूपीआई, आपने बहुत सुना होगा पे यूपीआई यूपीआई यूपीआई, तो इसे बोलते हैं यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। चलिए बच्चे क्वेश्चन ये है, अभी हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने, यूनिट कैबिनेट ने यहां पे अप्रूव कर दिया है transfer of the land for the construction of aerial passenger ropeway system in which state. देखिए अभी हवाई यात्री जो रोपवे सिस्टम है वो किस राज्य में यहाँ पे मंजूरी दी गई है, तो उसका सही आंसर बच्चे यहाँ पे क्या देखिए उत्तराखंड के अंदर। यस देखिए सेंट्रल ने क्या किया है, आईटीबीपी की लगभग 1500 एकड़ जो लैंड है ना वो यहाँ पे दे दी है कंस्ट्रक्शन के लिए, और यहाँ पे रोपवे कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है देहरादून से मसूरी तक। इसमें देखिए बहुत लंबा जो रास्ता वो बचने वाला है। अब देहरादून से मसूरी की जो यात्रा है वो मात्र 20 या 30 मिनट में होकर रह जाएगी। बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है जो यहाँ पे चलाया जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए एरियल पैसेंजर रोपवे सिस्टम है जो स्टार्ट किया जा रहा है देहरादून से लेकर मसूरी के बीच में। हम जब बात करते हैं तो दो सौ अट्ठावन करोड़ की इसकी लागत आने वाली है, और कहा जा रहा है कि एक तरफ से पर घंटे में, एक तरफ से प्रति घंटा में हजार यात्री है जो आ और जा सकते हैं। तो काफी अच्छा बैलेंस है जो ट्रांसपोर्टेशन का होने वाला है। और यहाँ पे जो दूरी है ये मात्र 20 मिनट में रह जाएगी। वैसे बता दूं मेरे साथी, भारत भी कितना गजब देश है ना, अजब देश भी है। यहाँ पे मैं दूरी की बात कर रहा हूं। देखिए यहाँ पे समस्या क्या है भारत में कि हमारी बोलचाल की भाषा थोड़ी सी खराब हो चुकी है। हमारा देश एक ऐसा देश है मेरे साथियों जहां पे समय को बोलते हैं, सॉरी यहाँ पे दूरी को किससे दर्शाते हैं, समय से दर्शाते हैं। कोई मुझे फोन करेगा, हाँ भाई कितना दूर है, बस 5 मिनट। सोचिए दूरी को मैं किससे बता रहा हूं, समय से बता रहा हूं। क्या आप ऐसा ना कीजिएगा, ये बोलचाल की भाषा में अलग हो जाता है। चलिए हम जब बात करते हैं देखिए उत्तराखंड के बारे में, तीरथ सिंह रावत देखिए बहुत ही फेमस यहाँ पे मुख्यमंत्री, काफी चर्चाओं में रहते हैं आजकल। बेबी रानी मौर्य देखिए यहाँ पे गवर्नर हैं। और यहाँ पे हम जब बात करते हैं 13 जिले हैं, नवंबर 9 का ही बनके तैयार हुआ था, नवंबर 9 2000 को। देखिए तीरथ सिंह रावत भी ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, अभी बयान को देते रहते हैं, लेकिन इनसे पहले जो मुख्यमंत्री थे वो तो अटपटे बयान दे रहे हैं। कोरोना को यहाँ पे जीवित प्राणी बता दिया, रहने का अधिकार बता दिया, खतरनाक व्यक्ति रहे वो।
मैं नाम लेने वाला नहीं हूं। Most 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 important question बच्चे जो अभी काफी चर्चा में चल रहा है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए हम जब बात करते हैं तौकते के बारे में या तौकते के बारे में, ये क्या है जो अभी लेटेस्ट डिस्कशन में है, तो ये है देखिए साइक्लोन। हम जब बात करते हैं तौकते के बारे में देखिए तो भारत के पश्चिमी घाट में अरेबियन सी के अंदर ये चक्रवात आया है जो काफी खतरनाक चक्रवात में से एक है मेरे साथियों, और इसे मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा रेड जोन में घोषित कर दिया गया है। तो भारत के अंदर देखिए रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है इसके लिए। और यहाँ पे जो स्ट्रॉम ये जो चक्रवात है 17 मई तक देखिए चलने वाला है, 160 माइल्स पर घंटे की रफ्तार से यहाँ पे हवाएं चलने वाली है। देखिए ये जो साइक्लोन तौकते है ये नाम दिया गया पे म्यांमार के द्वारा। ये आपसे पूछ सकते हैं कि किस कंट्री ने इसका नामकरण किया बच्चे, तो नामकरण किसने किया यहाँ पे म्यांमार ने किया है। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि किस प्रकार से देखिए बहुत हाई प्रेशर बेल्ट है जो बना है in the region of the Arabian Sea and the western bank of the India. आप देख पाएंगे बच्चे कि यहाँ पे जितने भी टेरिटरीज बाउंड्रीज है इंडिया की, लक्षद्वीप है, केरला है, यहाँ पे कर्नाटका, गोवा, महाराष्ट्र, ये सभी के सभी एरियाज देखिए यहाँ पे डेंजर हो चुके हैं इस चक्रवात को लेके। ये आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, 26 अक्टूबर से 6 नवंबर 2021 तक आईएबीए इंटरनेशनल, यहाँ पे जो बात करते हैं देखिए ऑल यहाँ पे ए आई बी ए की हम बात कर रहे हैं, तो जो पुरुष विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप है वो कहाँ होने वाली है, तो ये होने वाली है देखिए पहले भारत में, लेकिन अब कहाँ पे देखिए बेलग्रेड में है। देखिए बेलग्रेड यहाँ पे सर्बिया में पड़ता है, देखिए कैपिटल है। हम जब बात करते हैं बच्चे देखिए ये पहले जो कॉम्पिटिशन था वो भारत में होने वाला था, लेकिन समस्या रही रही कि यहाँ पे किसी भी कंपटीशन को आयोजित करने के लिए हमें कुछ होस्टिंग फीस देनी पड़ती है। भारत ने वो होस्टिंग फीस दी नहीं और ये मौका भारत के हाथ से चला गया। अब ये कहाँ होने वाला बच्चे, तो ये होने वाले कहाँ पे देखिए मेरे साथियों, ये होने वाला देखिए बेलग्रेड में, यहाँ पे सर्बिया में, और डेट्स फाइनल कर दी गई है इसकी 26 अक्टूबर से देखिए 6 नवंबर 2021 की। हम जब बात करते हैं देखिए एआईबीए के बारे में, that is International Boxing Association, Lausanne Switzerland में इसका हेडक्वार्टर पड़ता है। 1946 में इसको स्थापित किया गया था। और हम जब बात करेंगे यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे जितने भी बॉक्सिंग कॉम्पिटिशन्स हैं वो सब इसी के द्वारा पे आयोजित किए जाते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन सिंपल सा है, बस आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। एक सिंपल सा क्वेश्चन लिया है मैंने, वो ये है कि किसने क्रिएट कर दी history by becoming the first Indian fencer to qualify the Olympics game. तो यहाँ पे देखिए ओलंपिक्स होने वाले हैं, आप जानते हैं बहुत ही सिंपल टोक्यो ओलंपिक्स है, उसमें क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय महिला फेंसर कौन है, तो ये नाम याद कर लेना बच्चे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका नाम है यहाँ पे भवानी देवी जी। यस, तो बच्चे ये था आज का हमारा current affairs. मैं उम्मीद करता हूं आपको बहुत ही प्यारी बातें यहाँ पे जानने को सीखने को जरूर मिलेंगी। साथ ही दो चीजें आपसे कहना चाहता हूं, वो ये है, पहली चीज बच्चे शिकायत करते हैं कि सेशन थोड़ा लंबा हो रहा है, आप लंबा सेशन मत देखिए, आप ये देखिए कि इस आधे घंटे के सेशन के अंदर मैंने आपको कितनी बातें हैं जो बता दी हैं। ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए आपको कितनी चीजें पढ़नी पड़ती, आपको कितना कुछ यहाँ पे डायमेंशन कवर करना, करना पड़ता। मैं बहुत सारे डायमेंशन को देखिए एक साथ लेके चल रहा हूं, तो थोड़ा सेशन लंबा हो सकता है। दूसरी बात यहाँ पे यह है साथियों देखिए दूसरी बात ये इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे देखिए आप प्लीज रिवीजन करना शुरू कर दीजिए और आपके रिवीजन को और आसान करने के लिए आज मैं आपको सुबह 9 बजे लाइव मिलने वाला हूं आपके इसी प्यारे World Affairs के अंदर। आपको देखिए 1 से लेकर 10 मई तक का जो current affairs का रिवीजन है मैं पूरा कराऊंगा और साथ ही साथ बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मिलने वाले हैं। अब तीसरा काम जो मैं आपसे चाहता हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट ये है, देखिए आपके यहाँ पे फ्रिक्वेंटली जो देखने के जो व्यूज हैं वो उतने लिमिटेड रहते हैं। मैं चाहता हूं कि आप देखिए सजेस्ट कीजिए, अगर पसंद आ रही तो सजेस्ट जरूर कीजिएगा। दूसरी बात, नेक्स्ट बात इंपॉर्टेंट ये है मेरे साथियों कि लाइक्स बहुत कम होते हैं, शेयर बहुत कम होते हैं, कमेंट्स बहुत कम होते हैं। आप अपने चीजों को मेरे साथ शेयर कीजिए, जो कमी है मैं सुधारूंगा जरूर। फ्रॉम द डे वन मैंने लगातार अपने अंदर बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट की है आप लोगों के लिए। आप लोगों के लिए मेरे साथियों बहुत ही मेहनत कर रहा हूं ताकि आपको बेहतरीन से बेहतरीन कंटेंट मिल सके। तो इन सब बातों से मैं Harish Tiwari लेता हूं विदा, लेकिन जाने से पहले बता दूं कि Unacademy पर आपके लिए बहुत बेहतरीन बेहतरीन ऑफर्स हैं। Unacademy के किसी भी Subscription को अनलॉक करने के लिए just use my code HTSIR10। For example यदि आप एसएससी का Subscription लेना चाहते हैं, जो लेना भी चाहिए आप लोगों को, बहुत फायदे देने वाला है, तो ये इंडिया के टॉप और बेस्ट एजुकेटर्स आपको मिलने वाले इस प्लेटफॉर्म पे, और आप यहाँ पे Unacademy के साथ में अपनी तैयारी को बहुत ही ज्यादा बूस्टअप कर सकते हैं। तो जस्ट यूज माय कोड, आप ये फीस पे ना कर देना गलती से भी, यूज कीजिए मेरा कोड दैट इज HTSIR10 and save money. तो साथियों मैं लेता हूं विदा, हम कल मिलेंगे, कल नहीं आज ही मिलेंगे एक्चुअल में, तो बहुत ही शानदार Current Affairs के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।